हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Drishti PCS में। मैं हूं केवल आपके सामने। दोस्तों, आपको यह बात तो पता ही है कि बीपीएससी की आने वाली सभी प्रारंभिक परीक्षाओं के लिए क्या होने वाला है, negative marking का प्रावधान हो चुका है। यानी कि अब कोई भी आप बीपीएससी की Prelims का एग्जाम देंगे, चाहे वो अड़सठवीं हो, चाहे उसके बाद उनहत्तरवीं हो, चाहे वो सत्तरवीं हो, संभावना यही है कि आगे अब लगातार यह बना ही रहेगा। और जो अभी हाल में होने वाला है उसमें तो negative marking का प्रावधान है ही, यह तो तय है। तो आखिर इस negative marking से कैसे बचे, हम किस प्रकार से अपने आप को negative marking से बचा करके कट ऑफ की लाइन के अंदर अपने आप को रख सकें, हम मेंस दे सकें, मेंस तक पहुंच सकें, उसके लिए क्या करना चाहिए। अगर हमसे उतने प्रश्न नहीं आते हैं जो कट ऑफ के लिए होने चाहिए, तो आप गलत प्रश्नों को किस तरह से हल करें और किस प्रश्न को टच करें, किस प्रश्न को ना टच करें, उसके लिए क्या गणित है, जिसको लोग तुक्का कहते हैं। दरअसल वह एक तुक्का नहीं होता है, वह एक गणित होती है जिसे हम कहते हैं प्रायिकता। प्रायिकता गणित की एक ऐसी शाखा होती है जिसमें कुछ संभावनाएं होती हैं, उस संभावनाओं में सबसे बेहतर संभावना को हम टिक करते हैं। तो आखिर आपकी परीक्षा में यह प्रोबेबिलिटी, यह प्रायिकता कैसे काम करेगी, जिन प्रश्नों का जवाब आपको पूरी तरह से नहीं पता है। इस बात को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले हम शुरू करेंगे कि यह जान ले कि आखिर कितने प्रश्न आते हैं। 150 प्रश्न आते हैं। कितने अंक हैं? 150 अंक हैं, यानी कि एक प्रश्न का एक अंक। समय कितना आपको मिलता है? सिर्फ 2 घंटे। अब माइनस मार्किंग से कैसे बचें और कट ऑफ में अपने आप को लेकर आएं, इसके लिए जानना आपको जरूरी है कि कट ऑफ कितना हो सकता है या कितनी संभावना है कट ऑफ की। तो देखिए, मान के चलिए जो कट ऑफ है वह 60% के आसपास रहेगा। 60% माइनस मार्किंग के बाद टोटल कितने आपके प्रश्न सही होने चाहिए उसकी संख्या आप मान सकते हैं 60%। तो देखिए, इसका मतलब यह हुआ कि 150 में से 90 प्रश्न जब आपके सही होंगे, माइनस मार्किंग के बाद जो प्रश्न जितने नंबर कटेंगे वो सब काटने के बाद 90 प्रश्न या कहें 90 अंक आपके अगर आ जाते हैं तो आप कट ऑफ के अंदर होंगे। तो आखिर यह 90 प्रश्न हमारे किस प्रकार से सही होंगे या कितने प्रश्न हम सही सही कर लें उसके बाद हमें कितने प्रश्नों के लिए अलग से प्रयास करने की जरूरत पड़ेगी। तो इसी बात को समझने के लिए कुछ परिस्थितियां हमें देखनी होंगी कि क्या-क्या परिस्थितियां हो सकती हैं जब आपके सामने प्रश्न पत्र होगा प्रारंभिक परीक्षा के दिन। तो उनमें से सबसे पहली परिस्थिति जो आपके सामने आएगी वह यह बनेगी कि मान लीजिए 5 option A, B, C, D और ई। इस पहली परिस्थिति के अनुसार 5 ऑप्शन है।
तो कुछ प्रश्न ऐसे होंगे जो सीधे सीधे आपसे बनते होंगे। मैं मान के चलता हूं कि आपसे कितने प्रश्न बनेंगे, डेढ़ सौ में से 50 से 60 प्रश्न ऐसे होंगे जिसका जवाब आपको सीधे सीधे आता होगा। अब 50 से 60 प्रश्न अगर सीधे सीधे आते हैं तो ये वो स्थिति हो गई जिसमें आपको सीधे सीधे सवाल के जवाब आ रहे हैं, बाकी के जवाब मान लीजिए बिल्कुल भी नहीं आते हैं। तो ऐसे में आपके जब कितने हो गए, आपने अटेम्प्ट किए उतने ही जितने आपके पास सही थे, 50 से 60, लेकिन आपको चाहिए 90। ऐसे में आपको क्या करना होगा, कुछ और प्रश्नों को अटेम्प्ट करना होगा। अब ऐसी स्थिति में एक और देखिए, दूसरा नंबर आपके पास वही ए बी सी डी और ई, पांच ऑप्शन है। अब इसमें देखिए क्या बात हो रही है, इस पांच ऑप्शन में मान लीजिए दो ऑप्शन आपको डाउट है, या तो उत्तर ए हो सकता है या तो बी हो सकता है। पहले में तो ये था कि अगर ए है तो आपको पता है ए है, बी है तो बी है। इस तरह के 50 से 60 प्रश्न आप हल कर सकते हैं, इससे ज्यादा मान लीजिए नहीं कर पाएंगे। दूसरे में दो ऐसे ऑप्शन है जिसमें कि आपको लग रहा है या तो ए हो सकता है या तो बी हो सकता है। ऐसे में प्रोबेबिलिटी कितनी होगी आपके प्रश्नों के उत्तर सही होने की, एक बटा दो, यानी कि 50% चांस है कि आपका उत्तर सही भी हो सकता है और नहीं भी। मान लीजिए एक गणित लेते हैं, यहां पे 50% की प्रोबेबिलिटी है। एक गणित लेते हैं कि आपने इस हिसाब से कितने प्रश्न के उत्तर लगाए, 48 प्रश्नों को टिक किया उसके उत्तरों के लिए। अब इस 48 में से 50-50 है तो 24 प्रश्न यानी कि सही हो सकते हैं और 24 प्रश्न आपके गलत हो सकते हैं। अब ऐसे में 24 प्रश्नों के तो सीधे सीधे आपके 24 अंक हो गए, लेकिन जो गलत हुए, गलत की वजह से आपकी माइनस मार्किंग लगेगी और मान के चलिए 4 प्रश्न के बराबर एक प्रश्न हो जाएगा आपका, उतना कटेगा। तो इसका मतलब 24 प्रश्न आपके गलत हुए तो आपके कितने प्रश्न के बराबर माइनस होगा, छह के चार के हिसाब से लगा लीजिए। तो चार के हिसाब से चूंकि चार प्रश्न गलत होने पे एक प्रश्न सही प्रश्न के बराबर नंबर हो जाते हैं, तो यहाँ 24 है, इसका मतलब छह, छह प्रश्नों का आपका नुकसान होगा। तो यहाँ पे आपके जो 24 सही हुए थे उसमें से आप ये छह माइनस कर दीजिए, तो कितने का आपको बेनिफिट हो रहा है, यहाँ पे 18 प्रश्न का बेनिफिट हो रहा है। ये वो स्थिति है जिस वक्त आपको के सामने दो विकल्प हैं, या तो ये सही हो सकता है या तो ये सही। पांच विकल्प में से दो विकल्प ऐसे होते हैं, बहुत सारे प्रश्न किसी में तीन विकल्प आपको लगेंगे कि इन तीन में से कोई एक सही हो सकता है, बाकी सबको आपने एलिमिनेट कर लिया, दो तक आप पहुंच गए। अब ऐसी स्थिति में अगर आप 48 प्रश्न लगाते हैं तो आपके सामने कितने प्रश्नों का फायदा हो रहा है, 18 प्रश्नों का फायदा साफ साफ देखा जा सकता है। एक और स्थिति, स्थिति नंबर तीन देखिए, इसमें भी A B C D E तीन ऑप्शन है, लेकिन आपको लगता है या तो ए है या तो बी है या तो सी है। डी और ई को आपने एलिमिनेट कर लिया, ऐसे में आपका उत्तर सही होने की संभावना, प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी? ऐसे में आपकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी तैंतीस प्रतिशत। तीन में से कोई एक होगा ना तो तैंतीस प्रतिशत हो गया। अब वही गणित मान लेते हैं कि आपने 48 प्रश्न अटेम्प्ट किए, इसमें से सही होने की संख्या एक तिहाई, जैसा कि मैंने आपसे बताया, तो 48 का एक तिहाई क्या होगा? 16। 16 आपके प्रश्न यहां पर सही होने की संभावना है और गलत होने की संभावना कितनी है? 32। अब 32 प्रश्न आपके गलत होंगे तो कितने सही प्रश्नों के बराबर होंगे? 32 प्रश्न अगर गलत हुए हैं तो वो अब चार से डिवाइड करना है, आठ प्रश्नों के बराबर आपको नुकसान हो जाएगा। और यहां पे आपने 16 सही किया था, आठ का नुकसान हो जाएगा, तो बेनिफिट कितने का हुआ आपको? बेनिफिट हुआ आपको आठ प्रश्न का। ठीक है, इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपको तीन विकल्प आते हैं और उस तीन विकल्प में से आइडिया है कि इन तीन में से कोई एक सही हो सकता है, या तो ए या तो बी या तो सी, दो को आप एलिमिनेट कर चुके हैं, तैंतीस प्रतिशत प्रोबेबिलिटी है और ऐसे में आप प्रश्नों को हल करने जाते हैं तो अंततः आपको कुछ फायदा ही मिलेगा गणित के हिसाब से। अब बात आती है अगर तीन से भी ज्यादा है, चौथी स्थिति में कि पांच विकल्प हैं आपके सामने और इसमें से आपके पास अब आपको यह लग रहा है कि क्या हो सकते हैं, चार इनमें से कोई एक सही हो सकता है, तो प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई? पच्चीस प्रतिशत की। पच्चीस प्रतिशत की प्रोबेबिलिटी हुई। मान लीजिए वही 48 प्रश्न आपने किए हैं तो 48 में से सही होने की संभावना कितनी हो गई? 12। गलत होने की कितनी हो गई? 36। सही से आपको कितने अंक मिले? 12। और गलत से आपके कितने प्रश्नों का नुकसान होगा? 9 प्रश्नों का। तो यहां पर भी आप देखेंगे तो बेनिफिट हो रहा है तीन प्रश्न का। लेकिन उसके बाद पांचवी परिस्थिति जब बनेगी कि पांचों के पांचों में आपको लगेगा कि कोई एक सही हो सकता है, आप एलिमिनेट नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको जितने भी इधर नंबर मिलेंगे वो जीरो हो जाएंगे, क्योंकि जितना आप सही करने पे नंबर पाएंगे उतना ही आप गलत करने पे नुकसान कर चुके होंगे। तो पांचवी परिस्थिति की तरफ तो जाना ही नहीं है। चौथी परिस्थिति में दिख तो रहा है बेनिफिट है, लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा कि इस परिस्थिति में भी, इस परिस्थिति में कि आपको चार में से कोई एक लग रहा है, आप एक ही एलिमिनेट कर पाए हैं, ऐसे प्रश्नों को अटेम्प्ट करने से बचें। अटेम्प्ट करने का सबसे सही तरीका अब यही होना चाहिए कि पहले परिस्थिति में कि आपको जितने प्रश्न आते हैं उतने तो आपको करने ही है, उसके बाद ये दूसरी और तीसरी से आगे मत बढ़िए। दूसरी में मैंने बताया जहां पे दो विकल्प आपके पास बचे हैं, बाकी आपने एलिमिनेट कर लिए हैं, ऐसा करने पे आपको ठीक-ठाक फायदा हो रहा है। उसके बाद दूसरे में तैंतीस प्रतिशत जहां पे संभावना है वहां पे भी आपको ठीक-ठाक फायदा दिख रहा है। तो ऐसी स्थिति में आप अगर आपको यह जो फायदा दिख रहा है आठ प्रश्नों का, जैसे तीसरी स्थिति में अगर थोड़ा सा और फायदा हो गया तो फायदा बड़ा होगा, लेकिन थोड़ा सा नुकसान हुआ तो नुकसान कम होगा, लेकिन उसके नीचे हम जाएंगे तो फायदा तो होगा नहीं और नुकसान बढ़ता ही जाएगा। तो ज्यादा से ज्यादा आप ये पहली, दूसरी और तीसरी इस परिस्थिति तक ही क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का प्रयास कीजिए और प्रयास कीजिए कि इन तीनों के साथ ही आपका जो सही प्रश्नों की संख्या है, गलत प्रश्नों के नंबर को काटने के बाद वह कितनी हो जाए, नब्बे हो जाए। नब्बे आपको टारगेट सिक्सटी परसेंट का तो लेके चलना ही पड़ेगा। यूपी PCS में भी ऐसा ही होता है, वहां पर भी माइनस मार्किंग है, negative marking है, और वहां पर भी ऐसे ही साठ प्रतिशत के आसपास ही कट ऑफ देखने को मिलता है। जनरल की बात कर रहा हूं यहां पे, अनरिजर्व की बात कर रहा हूं, उस हिसाब से आप अपना कट ऑफ का अंदाजा लगा सकते हैं। तो क्या सिर्फ इतना ही जरूरी है ध्यान में रखना negative marking के लिए? नहीं, सिर्फ इतने से नहीं होगा, कुछ और बातों का ध्यान रखना होगा। जैसे कि आपको अपनी स्पीड का ध्यान रखना होगा। स्पीड का ध्यान क्यों? क्योंकि आपके पास सिर्फ दो घंटे हैं और प्रश्नों की संख्या एक सौ पचास है। ऐसा ना होने पाए कि आप पूरे प्रश्नों को देख ही ना पाए, माइनस मार्किंग के चक्कर में आप सोचने में ज्यादा समय लगा रहे हैं, तो ऐसा नहीं होगा। आप सोचने में समय नहीं लगा सकते हैं। जहां पे भी आपको लग रहा है समय लग रहा है तो आप क्या करेंगे, आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन अपनी गति को बना के रखेंगे। जिन प्रश्नों के बारे में आपको नहीं पता है कि क्या हो सकता है उसको आप बाद में कर सकते हैं, उससे आपकी गति में प्रभाव नहीं पड़ेगा। दूसरी तरफ बात आती है इंग्लिश की। यहां पे इंग्लिश क्यों आई बात? क्योंकि प्रश्न पत्र हिंदी माध्यम में भी लिखा जाएगा और इंग्लिश माध्यम में भी। कभी-कभी ऐसा होता है हिंदी माध्यम में जो प्रश्न लिखा गया है वो अनुवाद जो है सही नहीं है, जो कि इंग्लिश में सही है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपने किसी प्रश्न में पढ़ा लौह पौधा। अब लौह पौधा तो कुछ होता ही नहीं है, लौह पौधा नहीं होता है, स्टील प्लांट होता है इंग्लिश में, लेकिन उसका अनुवादक ने ट्रांसलेशन कुछ ऐसा दे दिया तो आपको समझ में नहीं आएगा, उस प्रश्न में आप उलझे रह जाएंगे या तो आप उसे छोड़ भी सकते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में प्रश्न को छोड़ने से बेहतर है कि एक बार आप देख लीजिए कि इंग्लिश में क्या लिखा है। हो सकता है आपको इंग्लिश का प्रश्न देखने से समझ में आ जाए कि पूछ क्या रहा है, प्रश्न की डिमांड क्या है। तो ध्यान रखना है इंग्लिश में क्या प्रश्न लिखा है जहां पे आपको कंफ्यूजन हो रहा है। उसके बाद स्टेटमेंट, स्टेटमेंट वाली बात को भी ध्यान रखना है। क्यों ध्यान रखना है? मान लीजिए कहीं पे प्रश्न लिख दिया, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। अब आपने जल्दी जल्दी में देखा कि कौन सा कथन सही है, ऐसे लिखा रहता सही नहीं है। आपका जल्दी जल्दी में ध्यान सही तक गया और नहीं पे गया ही नहीं।
तो इस तरह के स्टेटमेंट बहुत सारे आपको देखने को मिल सकते हैं प्रश्न में। कुछ ही प्रश्न ऐसे होते हैं, लेकिन वो कुछ प्रश्न ही निर्धारित कर देते हैं कि आप कट ऑफ के इस पार रहेंगे या उस पार रहेंगे। तो स्टेटमेंट को ध्यान देना है, प्रश्न को अच्छे से देखना है और उसके बाद सब्जेक्ट, टॉपिक। कभी-कभी ऐसा होता है कि आप बहुत सारे सेट में पेपर बनता है, आपके पास जो सेट आया, मान लीजिए आपके पास सेट बी आया, शुरुआत में प्रश्न ऐसे थे जो कि आपसे नहीं बन रहे थे। अब आपका तो आपको एंजाइटी हो जाएगी, उस चक्कर में आपको लगेगा आपसे तो कुछ बनता ही नहीं, आपने पढ़ा ही नहीं, जबकि हो सकता है ये वो प्रश्न है जो आपसे बनते नहीं है पूरे प्रश्न पत्र में और आगे के सारे प्रश्न आपसे बनते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में आपको घबराना नहीं है, आपको आगे बढ़ के देखना है कि किस खंड से आपको बनता है, आपकी पकड़ किस खंड में है। अगर मान लीजिए आपकी पकड़ पकड़ विज्ञान में नहीं है, आप विज्ञान में उलझे हैं, तो आप आगे बढ़िए, आप वो खंड देखिए सबसे पहले जिसमें आपको पर्याप्त जानकारी है। जैसे इतिहास में आपको पर्याप्त जानकारी है तो आप इतिहास से शुरू करिए। वो प्रश्न चाहे प्रश्न नंबर सत्तर से शुरू होता हो, आप सत्तर पे जाइए, सत्तर से शुरू करिए। जहां पे आपकी पकड़, जिस पर आपकी पकड़ अच्छी है। दूसरी बात, फिर उसके बाद जिस पर पकड़ अच्छी है। ऐसा भी हो सकता है कि आपकी इतिहास में पकड़ बहुत अच्छी है, लेकिन इतिहास में भी कुछ प्रश्न आपसे छूट रहे हैं, तो आपको क्या, इतिहास में मेरी पकड़ अच्छी है, सबसे ज्यादा मैं इतिहास पढ़ा हूं तो इतिहास के प्रश्न ही सबसे पहले अटेम्प्ट करके जाऊंगा पूरे पूरे, ऐसा भी नहीं करना है। मान लीजिए इतिहास में आपकी पकड़ अच्छी है, आपने इतिहास में बहुत सारे प्रश्न अटेम्प्ट कर लिए हैं, बहुत सारे जवाब आपको आते थे, बहुत सारे नहीं आते, कंफ्यूजन है। जैसे वही परिस्थिति दो वाला है, परिस्थिति तीन वाला है कि दो में से कोई एक होगा या इन तीन में से कोई एक होगा, तो फिलहाल के लिए रुकिए और आगे बढ़िए जहां पे आप श्योर शॉट हैं। वो जब हो जाए एक तरफ से वो लगा लीजिए कि श्योर शॉट जिसमें जिसमें थे वो आपने कर लिए। अब उसके बाद जिस खंड में आपको लगता है दो दो, फिर दो दो में से कोई एक चुनना है, जिसमें तीन में से कोई एक चुनना है, तो ये आप कैसे चुनेंगे, सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज, जिसमें आपके उत्तर आते हैं पहले उसको अटेम्प्ट करेंगे तब करेंगे। तो जब आप इन सारी बातों का ध्यान रखेंगे तो चांसेस हैं कि कट ऑफ की स्थिति में आप रहेंगे, आप सीमा के अंदर रहेंगे और आप मेंस दे रहे होंगे। लेकिन आपको इन सारी बातों का ध्यान रखना होगा, ना सिर्फ आज, परीक्षा के दिन भी इन सारी बातों का ध्यान रखना होगा। हम जल्द ही टारगेट बीपीएससी सीरीज लेके आने वाले हैं और उम्मीद है कि आप हमसे जुड़े रहेंगे और हम टारगेट बीपीएससी सीरीज को कवर करेंगे, आपका पूरा करंट अफेयर रिवाइज करेंगे और आप अपनी परीक्षा में बेहतर प्रदर्शन करेंगे। उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको करना यह होगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और हमसे जुड़े रहना होगा। तो जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।